आज हम बनाने वाले हैं इडली और डोसा के साथ खाई जाने वाली दो ऐसी चटनी जो सभी की फेवरेट होती है और बहुत आसान है इनको बनाना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे redchutney. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक पैन गर्म किया है, इसमें दो चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे उड़द की दाल इसमें ऐड करी है और एक चम्मच ही हम यहाँ पे चना दाल ऐड करेंगे। इसको हम कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे इस तरह से फ्राई कर लेंगे ऑयल में। और इसी के साथ साथ अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा हम यहाँ पे जिंजर ऐड करेंगे। और यहाँ पे मैंने इसको तीखा करने के लिए रेड चिली ऐड करी है, तो मैंने यहाँ पे तीखी वाली रेड चिली ऐड करी है इसमें, इससे कलर भी अच्छा आएगा इसका। और कुछ सेकंड्स हम इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक टमाटर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे अनियन भी ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे हमें इसको तब तक कुक करना है जब तक ये टमाटर हमारे थोड़े से सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो यहाँ पे हम इसको लो फ्लेम पे इस तरह से ही कुक कर लेंगे। तो टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, तो इसको ठंडा करके अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसी के साथ अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा सा टुकड़ा इमली का, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे चीनी ऐड करी, इस फ्लेवर को बैलेंस करेगा। और थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें एकदम स्मूथ इसको ग्राइंड कर लेना है। और ये redchutney हमारी बनके तैयार है। तो क्विकली हम यहाँ पे तड़का लगाएंगे। तो तड़का पैन में एक चम्मच मैंने ऑयल गर्म कर लिया था, थोड़ा सा मस्टर्ड सीड ऐड करेंगे, थोड़ी सी हींग ऐड करी है, एक लाल मिर्च और थोड़े से करी लीव्स ऐड करके हम क्विकली ये तड़का अपना चटनी में पोर कर देंगे। और ये हमारी बहुत ही डिलीशियस वाली redchutney बनके तैयार है। तो चलिए अब हम अपनी दूसरी चटनी भी बना लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कोकोनट लिया है, तो मैंने यहाँ पे फ्रेश कोकोनट का यूज़ किया है, आप डेसिकेटेड कोकोनट से भी इसको बना सकते हैं। तो वन फोर्थ कप फ्रेश कोकोनट लेंगे, दो चम्मच मैंने यहाँ पे रोस्टेड पीनट ली है, एक टुकड़ा हम इसमें जिंजर ऐड करेंगे और एक ग्रीन चिली ऐड करी है मैंने यहाँ पे, दो चम्मच फ्रेश कर्ड ऐड करेंगे हम इसमें। और अब हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें इसको भी एकदम स्मूथ ग्राइंड कर लेना है। तो coconut chutney हर कोई अलग-अलग तरीके से बना के तैयार करता है, मैंने यहाँ पे इसको इस तरीके से बनाया और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे हमने इसको एकदम अच्छे से स्मूथ ग्राइंड कर लिया है। तो चलिए हम इसको भी एक बोल में निकाल लेंगे। और ये हमारी coconut chutney भी बन के तैयार है। तो इसमें भी हम चलिए क्विकली एक तड़का लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तड़का पैन गर्म किया, इसमें दो छोटे चम्मच हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल के गर्म होते ही एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे मस्टर्ड सीड ऐड कर दिया है, आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे उड़द दाल ऐड करेंगे। और इसी, इनको हम कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ पे क्रैकल हो जाने देते हैं। उसके बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और एक रेड चिली इसमें ऐड करेंगे और थोड़े से करी लीव्स ऐड करके क्विकली एक तड़का हम अपनी चटनी में पोर कर देंगे। और ये हमारी coconut chutney बनके तैयार है। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये चटनी बनके तैयार होती है, तो एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।